नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज शो में। तो दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि यमन में कई सालों से लगातार गृह युद्ध छिड़ा हुआ है, जहां एक तरफ है हूती विद्रोही, वहीं दूसरी तरफ है यमन की निर्वासित सरकार। आज की तारीख में अगर आप देखें तो पूरे यमन पर आपको हूती विद्रोहियों का राज मिलेगा, लेकिन इन हूती विद्रोहियों को सऊदी अरब बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। इसलिए आपने देखा होगा पिछले दो साल से लगातार जो सऊदी अरब और उसके साथी देशों का गठबंधन है, जिसमें UAE शामिल है, इजिप्ट शामिल है, इसके अलावा भी छोटे मोटे अरब देश शामिल हैं, ये सब मिलकर लगातार यमन के अंदर हूती विद्रोहियों पर बमबारी कर रहे हैं और इस बमबारी से आम नागरिक भी मारे जा रहे हैं। इसका कारण ये है कि जो ये अरब देश हैं, इन्हें युद्ध लड़ने का ज़ीरो एक्सपीरियंस है, तो इसीलिए यह बिना जांचे परखे जहां पर ज्यादा आदमी इकट्ठा दिखे वहीं पर बम बरसा दिए। ना वहां ये देखते हैं कि बच्चे खड़े हैं, बूढ़े खड़े हैं, बुजुर्ग हैं, महिलाएं हैं, बस इन्हें बमबारी करते जा रहे हैं पिछले दो सालों में। और इसीलिए सऊदी अरब के इस गठबंधन पर लगातार सवाल भी उठ रहे हैं। लेकिन अब आप कहेंगे कि मैं आज आपको ये सारी बातें क्यों बता रहा हूं, तो इसका एक कारण है। दरअसल जब यमन पर बमबारी होती है तो उसके जवाब में हूती विद्रोही भी पीछे नहीं है, वो भी रॉकेट से हमला करते हैं। लेकिन अभी तक देखा जा रहा था कि जो ज्यादातर रॉकेट हमले हैं वो सऊदी अरब पर होते हैं, क्योंकि सऊदी अरब की सीमा ही यमन के साथ मिलती है। कभी सऊदी अरब की रिफाइनरी को निशाना बनाया जाता है, कई बार सऊदी की राजधानी रियाद तक रॉकेट अटैक किए गए हैं। लेकिन आज जो हुआ है उसने पूरे अरब वर्ल्ड को सन्न करके रख दिया है। दरअसल UAE को तो आप जानते ही होंगे, यूनाइटेड अरब अमीरात, इसका एक फेमस शहर भी है जिसका नाम है दुबई, बहुत से लोग घूमने भी जाते होंगे। तो वहीं पर एक अमीरात है जिसका नाम है Abu Dhabi, ये भी एक बहुत ही फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। अब हुआ यह है कि Abu Dhabi का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जिसे अरब वर्ल्ड में सबसे व्यस्त एयरपोर्ट में से एक माना जाता है, वहां पर आज जबरदस्त हमला हुआ है और हमला बहुत ही बड़े लेवल का था और बताया जा रहा है कि एक drone attack था और इसके पीछे हूती विद्रोहियों का ही हाथ है। यह बात खुद हूती विद्रोहियों ने एक्सेप्ट करी है। अब तक जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई है उसके अनुसार तीन नागरिक इसमें मारे गए हैं। लेकिन निशाना यहां पर क्या था? दरअसल दो ऑयल के टैंकर एयरपोर्ट की तरफ जा रहे थे, उन्हीं पर ड्रोन के जो छोटे छोटे ड्रोन थे उन्होंने विस्फोटक गिरा दिए। अब तेल के टैंकर पर तो एक माचिस की तीली डाल दो वही काफी है, इन्होंने तो छोटे छोटे विस्फोटक डाल दिए। तो धमाका हुआ और इतना जबरदस्त धमाका हुआ कि इसकी आवाज कई किलोमीटर दूर तक सुनाई दी। वहीं इसे एक बहुत ही बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच भी माना जा रहा है, क्योंकि ये बात आप भी समझेंगे कि जो किसी भी देश का एयरपोर्ट होता है ना, वो सबसे सिक्योर जगह मानी जाती है। वहां पर सबसे ज्यादा एडवांस रडार लगाए जाते हैं जो एक छोटे से छोटे पक्षी को भी डिटेक्ट कर सके। ऐसे में विस्फोटकों से लदा हुआ ड्रोन एयरपोर्ट के करीब भी आ जाए और रडार को पता ना चले, ऐसा हो ही नहीं सकता। और इसीलिए UAE की सरकार भी चिंता में पड़ गई है कि कहीं इसमें अंदर के लोग तो शामिल नहीं हैं। और एक बड़े लेवल पर यहां पर जांच की जा रही है कि एक ड्रोन UAE के पहले तो अंदर इतना कैसे घुसा, उसके बाद एयरपोर्ट के करीब आकर उसने आराम से ये ढूंढा कि कहां पर तेल के टैंकर हैं और फिर उन पर विस्फोटक भी गिराए और किसी को पता ना चला। ये एक बहुत ही बड़े सिक्योरिटी कंसर्न की बात है। हालांकि इस पूरे मामले को आप कैसे देखते हैं, कमेंट करके जरूर बताएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.